नमस्कार दोस्तों, आज के इस वीडियो लेक्चर में बात करेंगे Gate Level Realization के बारे में। अगर कोई हमें बूलियन एक्सप्रेशन दिया हुआ है उसे आप गेट की मदद से कैसे इंप्लीमेंट कर सकते हैं या रियलाइज कर सकते हैं। आइए एक प्रॉब्लम की मदद से समझते हैं इसे। Given the Boolean function f is equal to x y plus x bar y bar plus y bar z, implement with, पहले आपको इसे लॉजिक गेट से इंप्लीमेंट करना है, दोबारा फिर इसे एंड एंड नॉट गेट से करना है और फिर NAND gate से करना है। ठीक है, तो आपको दिया लॉजिक gates. अगर सिर्फ ये दिया हुआ है लॉजिक gates तो आप किसी भी गेट से इसे रियलाइज कर सकते हैं। ठीक है ना, लेकिन अगर कह दिया एंड एंड नॉट ओनली तो फिर यही यूज करने होंगे, या फिर कह दिया NAND gate ओनली तो NAND gate से करना है। ठीक है ना, तो यहाँ पहले ऑप्शन में लॉजिक gates दिया हुआ है, इसका मतलब इसे सिंपली आपको बेसिक gates हैं कि उनसे इंप्लीमेंट करना सबसे आसान पड़ता है, तो हम जो बेसिक gates हैं उनसे रियलाइज करेंगे। ठीक है, सबसे पहले हम बेसिक गेट से रियलाइज कर रहे हैं। तो अब देखिए इसमें एक्स वाई इनका एंड ऑपरेशन हो रहा है। ठीक है, कॉम्प्लीमेंट यहाँ हो रखा है तो ऑब्वियसली इन्वर्टर यूज करना होगा, नॉट गेट इस्तेमाल होगा और प्लस का साइन भी दिख रहा है तो इसका मतलब और गेट भी इस्तेमाल होगा। ठीक है, तो देखिए सबसे पहले हमने मान लीजिए एक्स हमारे पास इनपुट अवेलेबल है और एक्स का हमें कॉम्प्लीमेंट भी चाहिए, तो यहाँ पर हमने एक नॉट गेट लगाया जिससे हमें इसका कॉम्प्लीमेंट मिल गया। इस जगह पर एक्स अवेलेबल है और इस जगह पर एक्स बार। ठीक है, यहाँ से वाई हो गया और वाई में फिर ये नॉट गेट लगाया तो यहाँ से हमें वाई बार मिल जाएगा। ठीक है, जेड बार की आवश्यकता नहीं है तो आप जेड सिंपली ऐसे रख लेंगे। ठीक है, अब आपको सबसे पहले एक्स वाई इंप्लीमेंट करना है, एक्स और वाई। तो एक्स आपने यहाँ से लिया और वाई यहाँ से लिया, वैसे कौन सा गेट यूज करोगे, AND gate, एंड ऑपरेशन करना है तो आपने ये कर दिया, तो यहाँ पर आपको मिल जाएगा एक्स वाई, एक्स वाई मिल जाएगा। ठीक है, और दूसरा फिर X bar Y bar, X bar Y bar, तो एक्स बार आपने यहाँ से लिया, वाई बार आपके पास यहाँ से है, यहाँ पर आपने AND gate लगाया तो यहाँ से आपको मिल गया एक्स बार वाई बार। ठीक है, फिर आपको चाहिए वाई बार जेड, तो वाई बार आपने यहाँ से ले लिया और जेड आपके पास यहाँ अवेलेबल है, तो यहाँ से हमें मिल गया वाई बार जेड। ठीक है, अब तीनों को आपको क्या करना होगा, और करना होगा, तो आपने यहाँ से एक और गेट लगा दिया तो ये हो गया आपका एफ। आसानी से रियलाइज कर सकते हैं। तो हमने यहाँ पर बेसिक गेट्स की मदद से नॉट गेट, एंड गेट और ऑर गेट, इसकी मदद से इसे रियलाइज कर लिया। ठीक है, क्लियर है। अब आपको दूसरा रियलाइजेशन करना है AND gate and not gates only. Not gate आप इस्तेमाल कर सकते हैं, एंड गेट इस्तेमाल कर सकते हैं, और गेट नहीं इस्तेमाल कर सकते। इन दो गेट की मदद से इसे रियलाइज करना है। तो आपको ये सोचना होगा कि और जो गेट है उसका ऑपरेशन एंड और नॉट की मदद से कैसे करूंगा, ठीक है ना, ये आपको समझना है। तो देखिए, अगर आपके पास जैसे मान लीजिए जैसे ये एक्स वाई अवेलेबल है, जैसे यहाँ पे आपको दिख रहा है एक्स वाई, ठीक है ना, अगर एक्स वाई है, आप इसे अगर नॉट गेट के थ्रू पास कर देते हैं तो यहाँ पे आपको क्या मिल जाएगा, एक्स वाई का होल बार, जिसे मैं लिख सकता हूं डी मॉर्गन से अगर इसे खोलूंगा तो X bar plus Y bar. तो आप देखिए यहां पर जो मल्टीप्लिकेशन ऑपरेशन था, जो एंड ऑपरेशन था, वो और ऑपरेशन में कन्वर्ट हो गया। सिर्फ अंतर ये आ गया कि जो इनपुट थे वो कॉम्प्लीमेंट हो गए। ठीक है, तो अगर मैं कॉम्प्लीमेंटेड इनपुट पहले से ही दूं, X Y X bar into Y bar, अगर ये मेरे पास होता और इसे मैं नॉट गेट के थ्रू पास करता तो यहाँ क्या आता, X bar into Y bar का होल बार। ठीक है ना, तो जब आप इसे ओपन करते तो क्या होता, डी मॉर्गन से एक्स प्लस वाई होता कि नहीं, हो जाता। तो यहां से एंड ऑपरेशन है वो और में कन्वर्ट हो गया। ठीक है, तो यहां पर आपको जो और ये ऑपरेशन है, ठीक है ना, इसे एंड गेट की मदद से करना है। तो अब कैसे आप कर पाओगे, आपके पास ये टर्म्स अवेलेबल है, ठीक है ना। यहाँ पर जैसे एक्स वाई, मैंने यहाँ दो इनपुट लिए, एक्स एक इनपुट हो गया, वाई एक इनपुट हो गया, ठीक है ना। यहाँ इस एक्स वाई से आप इसे मत समझिएगा, आप ये समझ सकते हैं कि एक इनपुट तो ये है, इसके तीन इनपुट हैं कि नहीं। तो ये तीन इनपुट को आपको क्या करना होगा, पहले कॉम्प्लीमेंट करना होगा, ठीक है ना, पहले कॉम्प्लीमेंट करना होगा और फिर उन्हें नॉट गेट से पास करना होगा। तो जैसे ही कॉम्प्लीमेंट आप करोगे, नॉट गेट से जैसे ही आप करोगे तो क्या हो जाएगा, आपको बार होके मिल जाएगा, हम्म, बार होके मिल जाएगा। और उसके बाद फिर आप एक एंड गेट लगाओगे। हम्म, देखिए किस तरीके से इसे करते हैं। यहाँ तक तो आपने जैसे किया है, दोबारा मैं कर देता हूँ, कोई दिक्कत नहीं है, ठीक है, ये हो गया। अब यहाँ पर मैंने एक नॉट गेट लगा दिया और इस जगह पर भी एक नॉट गेट लगा दिया, सभी जगह पर मैंने नॉट गेट लगा दिया, ठीक है। तो यहाँ पर एक्स वाई आ रहा था, इस जगह एक्स बार वाई बार आ रहा था, इस जगह वाई बार जेड आ रहा था। तो ये क्या हो जाएगा, एक्स वाई होल बार, ये X bar Y bar bar Y bar Z का होल बार।
ये हो गए। इसके बाद इन्हें आपने एक एंड गेट में भेज दिया, ठीक है, एंड गेट में। तो ये जो मैं बता रहा हूँ, आप इस समय इस पोजीशन में पहुंचे एक तरीके से, ठीक है, कि तीन इनपुट थे यहाँ पर। पहला इनपुट है एक्स वाई के बार है, ये पहला इनपुट हो गया, ठीक है। जैसे सिर्फ मैंने एक्स बार से दिखा रहा है, यहाँ पे एक्स वाई का होल बार है ये बेसिकली, ये हो गया। दूसरा इनपुट है into X bar Y bar का होल बार। सिंप्लीफाई नहीं करना है फर्दर इसे, नहीं तो फिर आप फंस जाओगे, ठीक है। और इंटू वाई बार जेड का, ठीक है। अब इसे आप क्या करें, इसके बाद आप एक नॉट गेट लगाना है कि नहीं, ठीक है, नॉट गेट आप लगा देंगे। तो आपको ये नॉट गेट लगा देना है। नॉट गेट जैसे लगाएंगे तो क्या हो जाएगा, X Y bar into X bar Y bar bar into Y bar Z का बार, इस पर एक होल बार लग जाएगा, होल बार लग जाएगा तो किसके बराबर आ जाएगा ये, which is equal to X Y bar, एक बार आ गया और ये प्लस में कन्वर्ट हो गया, एक्स बार वाई बार एक बार ये आ जाएगा, ठीक है। फिर ये प्लस वाई बार जेड ये, तो ये बार आपस में काट देंगे इसे, तो ये हो जाएगा X Y plus X bar Y bar plus Y bar Z, ठीक है। तो यही तो था, ये आपको रियलाइज करना था, हो गया कि नहीं रियलाइज कर सकते हैं। तो मेनली यहाँ पर आपने देखा ये और गेट है जो हमने किससे किया, जो और गेट का हमने काम किया है वो नॉट गेट जो आपने लगाया, नॉट और ये एंड, ठीक है ना। एंड तो यहाँ आ ही रहा था, इससे अपना काम हो गया, ठीक है। अब आप इसे अगर नैंड से इसे इंप्लीमेंट करने के लिए कहा जाए तो नैंड से नहीं कर सकते क्या? कर सकते हैं। ये जो है एंड और नॉट दोनों मिला क्या बनाते हैं, नैंड ही तो बनाते हैं। ये एक नैंड हो जाएगा, ये एक नैंड हो गया, एक ये नैंड हो जाएगा, और ये दोनों मिला के एक नैंड बना देंगे, हो जाएगा नहीं? तो अगर मेरे पास कॉम्प्लीमेंटेड इनपुट अवेलेबल हैं, ठीक है ना, तो मैं इसे इस तरीके से लिख सकता हूँ। यहाँ पर मैंने एक NAND gate लगा दिया, तीन आपको NAND gate लगाने होंगे, तीन NAND gate लगाने होंगे, ठीक है ना। और इनसे पहले जो कनेक्शन थे उनमें कोई चेंज नहीं होगा, ठीक है। तो एक तो एक्स आ रहा है, ठीक है, और एक इधर से वाई आ रहा है, ये हो गया। ठीक, अगर आप चाहते हैं कि ये नॉट गेट भी ख़त्म करना है, अगर आप नॉट गेट को भी ख़त्म करना चाह रहे हैं तो क्या करेंगे, आपको यहाँ से एक NAND gate को इस तरीके से लगाना होगा। जब NAND gate के दोनों इनपुट को शॉर्ट कर देते हैं तो वो एक इन्वर्टर की तरह काम करना शुरू कर देता है। तो ये आपका इसमें लग जाएगा, ठीक है ना। सिमिलरली आपने वाई लिया है, वाई बार आपको बनाना है, तो ये NAND gate आपने लगाया, ये वाई बार बन गया, ठीक है। वाई बार आपको इसमें देना था और एक जेड देना था, जेड, और ये वाला जो नेक्स्ट था ये तीनों को आपने दिया है, फिर एक NAND में अप्लाई कर दिया है, तो यहाँ पर आपको एफ मिल जाएगा, ठीक है ना। इससे आपने ये बना लिया आसानी से। सिर्फ ये है कि नॉट गेट जो आपने बनाया है वो NAND से आप बना सकते हैं, ये मैंने पहले बता चुका हूँ आपको, ठीक है। तो आई थिंक आपको ये Gate Level Realization आया होगा समझ में, किस तरीके से आप कर सकते हैं। ये फर्स्ट के लिए हो गया, ये सेकंड के लिए हो गया और ये थर्ड के लिए हो गया। आई थिंक तीनों पार्ट आपको समझ में आए होंगे। Thank you.